हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मेरा नाम Beerulal kumar और मैं आज बताने वाला हूं कि thumbnail thumbnail क्या होता है, क्यों लगाया जाता है, तो thumbnail लगाना ज़रूरी है कि नहीं है। तो दोस्तों, जैसे कि हमारा जो वीडियो होता है उसमें होता है C T R, click through rate. अगर हमारे वीडियो का सी टी आर बढ़ेगा तो हमारी वीडियो वायरल होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। तो वीडियो का जो वायरल करने का सबसे आसान और सबसे बढ़िया तरीका यही होता है C T R. C T R हमारा बढ़िया जाएगा तो वीडियो वायरल होगा। तो C T R viral C T R हमारा बढ़ाने के लिए हमारे पास एक होना चाहिए वाई टी स्टूडियो और thumbnail. Thumbnail हमें बनाना पड़ेगा सबसे यूनिक और सबसे बढ़िया। जो हम जो वीडियो बना रहे हैं उसके बारे में जो छोटा सा भी हमें कुछ लिखना है, जैसे कि हम अगर वाई टी स्टूडियो बना रहे हैं तो वाई टी स्टूडियो का अपनी वीडियो उस फ़ोटो पे अपना अपना फ़ोटो लगाना है, उसके बाद उसके बगल में लिख आप कुछ भी लिख सकते हैं, वाई टी स्टूडियो कैसे यूज़ करें, वाई टी स्टूडियो कैसे बनाएं, वाई टी स्टूडियो कैसे लगाएं, तो ऐसा ऐसा आप लिख के डाल सकते हैं। तो आज हम बताएंगे कि वाई टी स्टूडियो में thumbnail कैसे लगाया जाता है। वाई टी स्टूडियो में thumbnail लगाएंगे, उसके बाद अगर thumbnail हमारा सबसे बढ़िया है तो उसका क्लिक थ्रू रेट बढ़ने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो अगर हमारा क्लिक थ्रू रेट ज़्यादा बढ़ेगा तो वायरल वीडियो होगी, हमारी वीडियो वायरल होगा तो हमारे व्यूज़ बढ़ेंगे, इस तरह हमारा वीडियो आगे तक जाएगा। तो चलो आज बताते हैं कि thumbnail कैसे लगाया जाता है। तो इसके बाद हम बताएंगे कि thumbnail कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो आज हम वीडियो में बताएंगे कि thumbnail कैसे लगाया जाता है। तो चलते हैं स्क्रीन की तरफ। So let's start.
तो दोस्तों आ गए हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर और सबसे पहले हम जाएंगे प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद हम सर्च करेंगे Y T studio, Y T studio, Y T studio पे क्लिक करेंगे और उसके बाद हमारे पास आ जाएगा ऐसा, और ओपन करेंगे। अगर आप डाउनलोड नहीं किए रहेंगे तो इंस्टॉल करने का ऑप्शन देगा। तो उसके बाद मैंने डाउनलोड किया हुआ है तो मेरे में ओपन का ऑप्शन दे रहा है, तो ओपन कर लेंगे तो हम आ जाएंगे। मैंने पहले से ही बना रखा है वाई टी स्टूडियो, जो कि मैं भी चलाता हूँ, वो बहुत बढ़िया ऐप है और इसमें सब चीज़ दिया होता है, डैशबोर्ड, कंटेंट, उसके बाद एनालिटिक्स, कमेंट, प्लेलिस्ट, सब चीज़। अगर आप इसे पूरा देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं तो मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया हुआ है, उसमें जा सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम चलते हैं कैसे लगाते हैं thumbnail, ठीक है। तो ये जैसे मैंने एक वीडियो मैंने एक वीडियो ये बनाई हुई है, अभी रिसेंट में अपलोड किए हुए। तो इस पर सबसे पहले हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे पास एक नया इंटरफेस खुल जाएगा। तो ये जो पेंसिल वाला दिख रहा है, तो पेंसिल वाले पे हम क्लिक करेंगे। पेंसिल वाले पे क्लिक करने के बाद हमारे पास आ जाएगा एडिट वाला ऑप्शन, ठीक है। तो हम ये जो फिर से पेंसिल वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पर फिर से क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हमारे पास दे रहा है, ये देखिए तीन तरह, तीन thumbnail दे रहा है, ठीक है। तो इसमें ये अपने अपने से ही काट के बना देते हैं तीन तीन स्टेप में। उसके बाद चौथा है जो कि कस्टम thumbnail. कस्टम thumbnail पे हम क्लिक करेंगे। कस्टम thumbnail पे क्लिक करने के बाद हमारे पास जो हमारा फाइल मैनेजर है वो खुल जाता है, तो हम ये लगा देते हैं, ठीक है, ये लगा देते हैं। उसके बाद सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद अब हमारा जो है thumbnail लग गया है, लग गया है लेकिन अभी अपलोड नहीं हुआ है, तो हम सेव कर लेंगे। सेव पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ये हमारा thumbnail जो है कि अब लगकर तैयार हो गया है। तो अभी थोड़ा सा हाँ हो गया। तो अब हमारा जो है वीडियो तैयार है और thumbnail हमारा लग चुका है। इसको हम रिफ्रेश कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये अब चेंज हो गया। तो इस इस प्रकार से हम thumbnail को चेंज कर सकते हैं। तो हम चलते हैं वापस आ जाते हैं अपनी स्क्रीन पर। तो दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें। तो ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। अगर आपको वीडियो भी चाहिए और तो लाइक करते रहें ऐसे।
जिसका, जिसको नहीं जानते हैं या फिर जो नहीं, जो आपको नहीं पता है, आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, हम उसके ऊपर वीडियो बनाएंगे ताकि आपको जानकारी मिल जाए और आप अच्छे से वीडियो बनाएं और प्रोग्रेस करें। Thank you.